हाई रिच को अगर आप सुनेंगे तो कैसा लगेगा उसमें हमारे दिमाग रिच की तरफ जाएगा पैसा पैसा रिच बट यही चीज अगर एक कंपनी की फॉर्मेशन ले और आपके साथ स्कैम कर जाए तो क्या इसमें बिलीव करेंगे जी हाँ आपके पास आज एक नई नी एक का नाम है केडी प्रैथपन जो हजबेंड है और वाइफ का नाम है स्रीना पैथपन यह हजबेंड वाइफ ने कंपनी शुरू की ओनलाइन शॉपिंग की एक कंपनी है काइंड ओफ एक e-commerce प्लैटफॉर्म बनाया अपनी एडवर्टीजमेंट की फेस्बुक पेज या प्लैंड अब इन्होंने हाई डिटउर्म के वादे की का इंडओ 40% के रिटंट के वादे किये 50% पर तेंब के हमारे प्रोडउक लोगे बेसिकली प्रोडट्स से जादा यहां पर जोडने वाली कुछ ना कुछ percentage इसके साफ से की हुई थी तो ऐसी चीजे चल रही थी केरला के district में बहुत सारे लोगों ने यहां पर investment करना शुरू किया तो कम से कम देड़ लाक investors ने इस company में पैसा डाला किसी ने कुछ डाला किसी ने कुछ डाला कई लोगों के तो बहुत लाको रुपे लग गए और बाद में जब उनको returns नहीं मिले तो उन्होंने cases फाइल करने शुरू किये और यह जो couple है वो रहता है चेरपू district में चेरपू एक area है कोच पड़ी एडी की एडी क्या होता है enforcement direct rate तो जब लोगों ने complaint डाली police complaint हो या वो एडी के office गए तो वहाँ पे offices में पता लगा कि ऐसी कोई company है जो money laundering कर रही है money circulation कर रही है यानि लोगों को 40% 50% के high returns के वादे करके उनको वो पैसे नहीं मिल रहे जो वो चाह रहे थे तो वो business opportunity को जो ढूंड रहे थे वो उसमें उनको थोका नड़ी फीली जब complaint डालनी शुरू करी तो कोची की जो ED agency है जो वहाँ की ED है enforcement direct rate उन्होंने अपना charge लिया और उन्होंने decide किया कि वहाँ पे अपनी raid मारने वाले है इनके घर पे इनके offices में तो पता लगा 70, 70 shell companies बहार निकल के आई हैं इनके basically घर पे वो गए चेरपू जो district area है वहाँ पे वो घर पे गए उन्होंने जाने जब वो पहुँचने वाले थे उससे पहले ही यह तीन जने यानि husband wife और उनका driver तीनों जने वहाँ से भाग गए तो ED ने मदद मागी थ्रिसूर पुलिस से तो वहाँ पे पता लगा कि इन्होंने अब bail के लिए अपनी अरजी दी हैं और इन्हों की जो district निकल के आई जो कागजात वगएरा जो भी कुछ घर से मिला जो भी इनके evidences मिले प्रूफ मिले जो भी कुछ वहाँ पे यह निकल क companies थी kind of shell companies का मतलब होता है fake companies जो एक बना दी जाती है companies तो इस company के basis पे पता लगा के लोगों ने अपनी अपनी companies create की हुई है और बता रहे हाई investment हाई investment के वादे किये जा रहे है वादे किये जा रहे है basically chain बढ़ाने की कोशिश चल रही थी तू भी आजा तू भी आजा तू आजा तू भी आजा kind of तो ऐसे करते करते डेड़ लाक इन्वेस्टर इसमें आ जाते हैं और उनके साथ होती है दोका दड़ी तो अभी तक जो पता लगा 55 bank account freeze किये गए है जो different companies के नाम पे registered है उनको freeze किया गया जिसमें 212 करोड के आसपास का amount freeze हो गया है और यह पता लगा investigation में कि 1603 करोड के आसपास या 1630 करोड के आसपास इस company ने डेड़ लाक इन्वेस्टर से पैसा raise किया है कुछ टाइम पहले GST जो वहाँ पे देखते हैं Southern Region में उनकी तरफ यह complaint आई थी कि इस company ने 703 करोड रुपे raise कर ली है और इनके उपर 126 करोड का GST बकाया है तो यह आ रहा था कि यह पैसा raise किये जा रहे है इनके bank account में पैसा आये जा रहा है और यह GST नहीं बर रहे यह अपना tax नहीं बर रहे और कहीं ना कहीं उन departments को भी शक जा रहा था और लोग की जब complaints आने लगी तो GST department या ED हो, police हो, सब ने एक साथ एक team बना के इनके उपर कारवाई करनी शुरू करी और इनको पता नहीं कैसे पता लगा होगा तो साड़े दस बजे के आसपास जब ED के officers वहाँ पहुचे हैं इनके घर पे तो वहाँ पे यह लोग जा चुगे थी, किसी तरीके से manage करके छापे मारी करी, raid करा और उसमें जो दस्तावेज जो भी कुछ मिला, उनसे ये सारी बाकी details मिली है, अब जो इतने सारी investors हैं लोग है, उनको पैसा किस तरीके से मिलेगा, इसका तो भी कोई idea नहीं है, ना कोई statement और प्रॉपर, अभी उन्होंने bail की request डाली है, अभी court की hearing 25 जनवरी से 30 जनवरी तक की shift हो गई है, ये हो सकता आगे भी shift हो, बट उन investors का क्या, ED ने तो raid मार दी, bank account freeze कर दिये, यानि कोई भी refund policy ऐसा कोई system लोगों को पता ही नहीं था, 800 रुपर बहुत छोटी रगम लगती है, कि एक ने एक से 800 रुपर लिए आपने company को दिये, और company ने in return आपको 100 रुपर दे दिये, ये चीज, वादे कुछ करके आपको 100 रुपर पकड़ा दी, 800-800 रुपर में से, कोई product का कुछ involvement नहीं हो रहा था, लोगों को सिर्फ पैसा ही एक तरफ से लेके company को देना हो रहा था, तो इसको बोलते है money circulation, यहाँ online platform बना दिया गया शॉपिंग का, बट वहाँ पे कोई product selling कुछ नहीं हो रही थी, जो as per data अभ की multi-level marketing frauds में फसने से better है, कोई अच्छी opportunity अगर आपको दिख रही है न सामने से, दिख रहा है कोई आपके पस opportunity को ले के आ रहा है, पहले अच्छे से उसे justify कर लो, अगर आपको दिख रहा है कोई सामने से आपको offer कर रहा है, कि भाई मेरे साथ ये काम कर ले, मेरे साथ बह गेर सारा पैसा लगा दिया, वो उस्ते वाट सो रुपे दिखता है, बट आठ सो के बाद अगर वो सो बर पैसा लगवा दे तो calculate कर दो, आठ सो इंटु सो, कितने रुपे बनते हैं, फिर वो calculate करो ना, आठ सो इंटु हजार बर आप से धीरे धीरे करके ले लिया जाए, आ आठ लाग, साथ लाग, छे लाग, चान लाग, ठाट हजार, हमने complaints डाली, सब कुछ किया, कोशिशे की, अब इस company के बारी आ गई, इसने 800-800 रुपे चार्ज की, हमारा दिमाग जो काम करता है ना, वो influential काम करने लगे है, हमें अपने जो हमें आरी awareness है ना, उस पे ध्यान न इनकी बाते देखते हैं, कि इन्होंने जो कहा, वो पत्थर की लकीर है, ऐसा नहीं होना चाहिए, facebook marketing, instagram marketing, youtube marketing, ये सब ads, ये सब चीज़े, सारी चीज़े सही नहीं होती, blind trust मत करो, अपना भी एक survey करो, अपनी भी एक information को collect करो, कि जो सामने business opportunity मेरे पास आ रही है, वो सही है य नहीं है, वो legal है कि नहीं है, अब ये जो डेड़ लाख investor, जिन्होंने यहाँ पे पैसा डाला, क्या होगा उनका, पैसे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, ये तो बहुत बड़ा सवाल है, बट अभी क्या होगा उनके साथ, उनके अगर उसमें से किसी के भी मानलो 2-3 लाख, य किसको गाली देगे, क्या वो qnit को गाली देगे, नहीं न, वो high rich company को यह गाली देगे, बट high rich company के बारे में आपको जानना इसलिए जरूरी है, हो सकता है, वो company वहां से बच के आजाए, वो owner's couple वहां से बच के आजाए, फिर वो वहां से वहीं काम करेंगे, और वो ही opportunity ऐसा डालने से पहले अपनी investigation कर लो बात 800 रुपे की नहीं है 800 करके 1000 रुपे 1000 बार ले लिए बात उसकी है हमें इस चीज को यहां से समझना है यहां से समझना है ठीक है I hope आपको इस company के बारे में कुछ basic information मैंने देने की कोशिश की है आपको समझ में आई होगी और ऐसे और भ का प्लीज सपोर्ट बना के रखना थैंक यू सो मच बाइ टेक केर चाहिए